हालो फ्रेंट्स गुड मानिंग वालकम बैक टो एनिमी मन फेश्चन आज फिर हाजिर हो गए हम आपके सामने कल की वीडियो में हमने मशीन एंब्राइडरी के आपको कुछ डिजैन दिखाए थे आज की वीडियो में आप जो है आपको हैंडवर्क के डिजैन दिखाए जाए और कुछ कॉटन के पीस है वो दिखाऊंगी मैं आपको तो वीडियो में आन तक बने रहें ताकि आप नए नए डिजैन्स देख सकें और कॉटन की अच्छी कलेक्शन देख सकें तो अब मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूँ यह देखिए यह मोडाल साटन है प्रिंट है जो आज कल वी शेप चला हुआ है और हमने जो है सिक्वेंस में सितारा लगा के कट दाने से काम करा है नीचे लॉकेट बना दिया है यह थोड़ा सा जो है आपका हाइलाइट करने के लिए हमने पैच डाला है उसके उपर जो है मोती डाले है और जो है बाजू में भी सिक वैंस है यह देख लीजिए आप यही वाला जो गले में डला है यही बाजू में डला हुआ है तो आपको जो पसंद आता है डिजाइन उसका स्क्रीन शॉट लेकर रखें अब मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगी यह किसी की सलवार थी किसी को सलवार और कहीं पसंद आया था उनका कमीज गूम हो गया उगस उन्होंने जो खरीदा वो सिरफ सलवार और दुपट्टा खरीदा है तो मैंने उनकी जो है सूट रेडि कमीज रेडि किया है उनका दिखा देती हूँ मैं आपको अब आप देखें यह देखिए जिस जिसके सूट है व यह हमने सेम वर्क किया है बिल्कुल सेम जो उनका सलवार के पहुंचे पर बना हुआ है वही वर्क हमने जो उनके कमीज पर डाल दिया है मैं कमीज लंबा करके दिखाऊंगे आपको अब देखना हमने कैसे डाला यह यह पैनल बनाया है उपर से यह देख लीजिए कंदे से जा रहा है और दोनों साइड जा रहा है यह बूटा दोनों नीचे जो आपके घेरे पर आएगा साइड में यह देख लीजिए आप यह देखिए और यह बाज्यू डालिए में बाज्यू में है 17 इंची चाहिए वह जैसे मर्जी थ्री फॉर्थ बनाए या हाफ बनाए जैसे हमने थ्री फॉर्थ के हिसाफ से काम किया है तो आप भी अपने सूट कस्टमाइज करा सकते हैं अब में महरूम दिखाऊंगे आपको एक महरूम बना हुआ है जिसमें बॉट नेक्ट गला या फिर आप जो राउंड शेप गला बना सकते हैं बड़ा सुंदर सा दबके का व भाला राउंड भी बन सकता है और आप अपना बॉट नैकर इसहेप में ले सकते हैं जैसा मर्दी आपको जो पसंद आए वह प ले यह बाज्यू एह बता देतीजिए हैं दबका लगा है मोती लगा है और आपका थ्रेड लगा हुआ है एंटीक है सारा सारा ही एंटीक है एंटीक से किया हुआ है ये चंदेरी महेश्वरी है और ये कस्टमर का पीस्ता हमें हाइलाइट करा रहा था मैंने सिरफ हाइलाइट करा है वो मैं दिखा देती आपको सिरफ और सिरफ बूटी हाइलाइट कराई हैं ये तो बाजू है और कमीज में भी ऐसे ही हुआ है वो मैं दिखाती है आपको ये देखिए ये आपका फ्रंट है कमीज जो हाइलाइट हुआ है दुपट्टा भी हाइलाइट किया है वो भी दिखा देती हूं मैं आपको बहुत खूब सूरती से हाईलाइट हुआ है जरा नस्दीक से देखिए यह देखिए यह सारे ही बुटे जो जितने भी है दुपटेक अंदर यह सारे बुटे हाईलाइट ऐसे ही हुए मैरूम शेड से बलाक के अंदर मैरूम बहुत सुन्दर लगता है अब मैं आपको एक जो है दिखाऊंगी लखनवी वर्क जो हमने कराया है ये देखिए ये देखिए ये लखनवी वर्क कराया है घेरा है बूटी है और इसकी बाजू बनाई है हमने बाजू भी बनी है वो मैं दिखाते आपको ये रही बाजू बाजू में सिरफ बूटी बूटी डाले है इसमें पट्टी लगा सकते आप सभी कलर्स की तो ये थे आज के हमारे हैंड वर्क के पीस आपको जो भी आपको डिजाइन पसंद आता है स्क्रीन शॉट लेके रखे मैं अब आपको कॉटन के सूट दिखाना चाहूंगी जो जैपुरी कॉटन होती है बहुत ही फाइन सिक्स्टी सिक्स्टी की कॉटन है यह देखिए दुपट्टा है इनके साथ कॉटन दुपट्टा एक पीस में पूरा कॉल के दिखाऊंगे फिर दाइमेटर दाइमेटर सलवा दाइमेटर आपका कमेच यह कॉटन दुपट्टा है बहुत सॉफ्ट कॉटन है इसमें आप लेज वेज लगाकर अपना सूट कस्टमाइज करा सकते हैं जैसे मर्जी यह देख लिए इनकी रेट की बात की जाए तो 900 रुपे पलस शिपिंग मैं कलर दिखा देते इसके यह गाज रिशा शेड सलवार है जैसा इसमें पर लोचारि फिलार सलवार के अंदर जैसा इसमें दुपटे के अंदर फुलार सलसा यह सलवार यह चोटे चोटी बूटी जो है सलवार के अंदर है यह देख लीजे बहुत सुन्दर जो है कॉटन दुपट्टे दिये गया है यह देख लीजे यह जैसे यह दिया है तो यह सी सलवार मिलेगी शायद यौन थे अना जों इसमेंट बूटी यह चोटी शोटी बूटिया है यह आका दुपट्टा आ conti दूपट्टक भौथी प्यारा चूट में को यह आपका परपल है गाजरी बेबी पेंटार बेबी पिंग या गाजरी कह सकते हो थोड़ा सा लाइट गाजरी के साथ परपल का शेड बहुत प्यारा शेड है यह आपकी पॉटन दुपट्टा है यह सलवार दी गई है दुपट्टा इसका आपको खोल के दिखा देते हो थ जैपुरी सूट बोलते हैं इंको गणर घर में के अंदर बीबा के अंदर और इनके से पुर्टिया बनती है और जो पैंटे मन के दिखाई दे आपको शोरूम के अंदर लगे वो दिखाई दे जाई है ये सलवार ये कमीज ये दूपटा कॉटन दूपटा इसका दूसरा कलर ये है ये है कॉटन दूपटा इसकी सलवार ये है तो फ्रेंट्स जो आपको कलर पसंद आता है डिजाइन पसंद आता है स्क्रीन शॉट लेकर मेरे नमबर 8168-3100-207 पर आप सैंड कर सकते हैं पेमेंट जो मोड रहेगा फोन पे पेटियम और गूगल पे यही रहेगा कैश ओन डिलीवरी नहीं है सी ओडे अवलेबल नहीं है तो आज की वीडियो हमारी यहीं तक रहेगी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपको हैव अनाइस डे बाबाई